Hello students, Ninja Technique Series में आज हम लोग करेंगे compound risk के सवालों को compound risk में एक type का सवाल है जो आपके exam में बहुत ज़्यादा पूछाता है railway के, हर exam में पूछाता है, चाहे आप NTPC ले लो, चाहे आप group D ले लो, चाहे के, अगर कोई सवाल 2-3 सेकंड में हल हो जाता है और उस सवाल को हल करने के लिए आप 45 सेकंड लगाते हो तो यह आपके समय का ही नुकसान है अगर इसी कासर समय है अगर वो किसी और सवाल में दे दो तो आपका दूसरा सवाल सही हो सकता है तो चलिए आज हम लोग जो टेकनीक पढ़ेंगे जो निंजा टेकनीक सीखेंगे उससे क्या है कि आपको पेन उठाने की जुरत नहीं पढ़ेगी आप मन में सवालों को पढ़ोगे और मन में ही सवाल हल करके आगे बढ़ जाओगे आपको option देखना है सवाल पढ़ना उत्तर टिक करना आगे बढ़ना बस इतनी ही देर का काम है तो आज के class में हम लोग पढ़ने वाले हैं दो साल का concept जिसमें आपको मुल्दन दिया होता है और ऐसा बोला होता है कि दो साल का compound rest और दो साल का simple interest सवाल में दिया होता है और उससे फिर अपनी हम लोग मींजा टेकनीक निकालते हैं कि हमें क्या टेकनीक यूज करनी है जिससे हम सवालों को एक्दम छोटा सा छोटा हल कर सके तो देखें इस तरीके के सवाल आपके एक्जाम में आते हैं जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है लेकिन सबसे पहले हम concept को छोटे numbers पर देख लेंगे और उसको हम लोग फिर हर सवाल में लगेंगे चोटे चोटे डेटा पर हम लोग सख लेते हैं कि क्या concept और फिर हर सवालों में उसको लगेंगे भाई बहुत ही सिंपल सी बात हैं सब लोगों ने compoundress और simple interest पढ़ रखा होगा मैं मान के चलता हूं कि थोड़ा बहुत basic सभी का clear होगा एक simple सी बात अगर मैं करूं कि जैसे मानलो मेरा 1000 रुपय मेरे पास में है और जो rate of interest है वो 10% है simple सा बहुत simple सा example अब मैं इसको दो तरीके से लेता हूं मैंने क्या बोला कि हम लोग को तो 2 साल का compoundress और 2 साल का simple interest और इसका अंतर निकालना बस यही चीज़े निकाल ली आपको मुल्दन दिया जाएगा आपको दर दिया जाएगा और आपको 2 साल compoundress simple interest का अंतर पूछा जाएगा मतलब इन तीनों में से आपको एक दो चीज दी जाएगी और एक चीज पूछी चीजेगी तो हमें इनी तीनों चीजों को अपस में relate करके पड़ना है जैसे अगर मैं माननेता हूं कि जैसे मेरा 1000 रुपए मूल्दन है अगर मैं simple interest की बात करूं तो 10% से अगर मैं पहले साल की बात करूं तो मुझे कितना रुपए मिलेगा 100 रुपए मिलेगा फिर अगल साल की बात करेंगे तो पहले साल हमारे व्याज में कोई परिवर्तन नहीं होता है चाहे आप चक्रविदी व्याज से निकालो चाहे आप साधान व्याज से निकालो तो यहां पर भी जो आपको व्याज मिलेगा कितना मिलेगा सौर पही मिलेगा लेकिन अगर हम दूसरे साल की की बात करें तो हमें क्या है कि यहां पर जो मुल्धन पर व्याज मिलता है मुल्धन का जो 10% मिलता है वो तो मिलेगा ही मिलेगा चक्विदी व्याज का concept क्या होता है कि हमें जो व्याज मिल चुका है पीछे हमें जितना भी व्याज मिल चुका है उस व्याज पर भी व्याज मिलता है तो हमें पीछे की बात करें तो हमें कितना व्याज मिल चुका है इतना व्याज मिल चुका है तो हमें इस पर भी व्याज मिलेगा मतलब इसका भी 10% मिलेगा और इसका 10% कितना हो जिएगा इतना हो जमें मिलें तो अगरा में अगर इस समांपॉल्डे समय नुक्सान होगा हम लोग जो टेक्नीक हो बहुत ही चोटा होगा हमें इसी को इस तरीके से समझना है कि हमारा calculation बहुत चोटा हो जाए हम जल्दी से approach लगा सके तो अगर जैसे मैं इस number की बात करूँ यह हमारा asya कैसे है यह हमारा क्या है? principle है यह उप्रिंसिपल है मुल्धन का आर परसंट यहां पर पहुंचेंगे फिर हम लोगोंने क्या किया कि इसका 10% निकाला मतलब जो भी rate होगा यह हमारा interest मिल गया और interest का फिर हम लोगोंने आर परसंट निकाला है तो यह हमारा क्या आगया interest और इसी का हम लोगों निकाला है आर परसे निकाला है तो यह हमारा किसके बराबर जाएगा दो साल का component rates और दो साल का simple interest के अंतर के बराबर इसको मैंने D से लिख दिया तो अगर मैं इसकी बात करता हूं तो आपको ध्यान से समझना है कि principle है अगर मैं दो बार rate of interest से गुड़ा कर दे रहा हूं दो बार rate of interest से गुड़ा कर दे रहा हूं तो मुझे क्या मिल जा रहा है दो साल के चक्रवधी व्याज और साधान व्याज का अंतर मिल जा रहा है यह आपका पहला अगर आपसे क्या पूछा जाएगा यह दोनों चीज़ें दी रखी है और आपसे क्या पूछा जा रहा है दूसरा मालो आपको क्या दिया हुआ है आपको अंतर दिया हुआ है मालो आपको यह अंतर दिया हुआ है और आपसे principle पूछा जा रहा है तो कैसे करें गए दो बार r% का भाग दो जो प्रिंसिपल की value है वो क्या हो जाएगी d upon r% into r% थोड़ा सा board हमारा slow हो गया है यहां तक बात सभी को समझ में आगी एक अगला slide लेता हूँ ताकि हम लोग जल्दी जल्दी लिख सके अगर हम मैं बात करता हूँ हम लोगों ने दो चीज़े लिख लिए एक हम लोगों ने लिख लिया p का r% into r% हमारा किस के बराबर है d के बराबर है और हम लोगों ने क्या बोला principle निकालना है तो d upon r into r कर दिया लेकिन अगर किसी सवाल में r पूछा है तो जो r² का मान हो जाएगा r² का मान किस के बराबर हो जाएगा d upon p के बराबर हो जाएगा लेकिन हमें R का मांच चीए तो हमें क्या करना है? वर्गमूल निकाल लेना है अब ये तीनों का तीनों कैलकुलेशन हमको दिमाग में फिड कर लेना है कि अगर मैंने प्रिंसिपल में R का गुड़ा किया फिर R का गुड़ा कर दिया तो मुझे क्या मिल जाएगा? D मिल जाएगा अगर D में मैंने R का भाग दे दिया R का भाग दे दिया तो मुझे क्या मिल जाएगा? P मिल जाएगा D बटे P करके वर्गमूल निकाल लेया तो मुझे क्या मिल जाएगा? आर्मी जाएगा बात समझने में तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जब तक हम इसको example के थूर नहीं समझेंगे तब तक connect नहीं होती चीज़ है तो चलिए फटा-फट example करते हैं और देखते हैं कि कैसे हम जल्दी से जल्दी आंसे निगाते हैं सवाब परत rainsयव तरह सवाल प्रत अबमारों दो साल के लिए पांच परसंट की व्याज Strange का पांच परसंट 9 परसंट का 5 परसंट आपको गुला करना है परसंट का मतलब सता यह बटे सव बटे सब अ हम लोगं काद में करेंगे हमें सिर्फ क्या पकड़ना ऑ्स पहले तो डिजट पकड़नी चार गुड़े-पांच पीस आज जाएगा और बीस गुड़े-पांच परके तो क्या आजएगा तो आगर हमगो डिजट की बात करें तो फो 2004 यहाँ पर तीम नहीं अब यहां पर भी एक ज़ा तो जब अगर हमें दो अप्सन एक जैसे मिले तो हमें क्या करना है तो हमें यह करना है कि फिर हमें पूरा देखना पड़ेगा अब जैसे हमें इसको लिखना पड़ेगा 400 इस case में हमें लिखना पड़ेगा लेकिन आप देखोगे कि mostly question में हमें लिखने की जुरत नहीं पड़ेगी पांच बटे सो पांच बटे सो कहानी खतम ये दो 0 गया 25 चोका सो ये खतम हो गया पूरा कट के हमारा कितना आ गया ये हमारा क्या हो जागा उत्तर हो जागा आप देखोगे कि आगे हम लोग कई सारे सवाल करेंगे जिसमें हमें ये भी करने की जुरत नहीं पड़ेगी हमें बटे सो बटे सो भी करने की जुरत नहीं पड़ेगी इस सवाल में कह रहा है 15,000 की रासी पर 8% प्रतिवर्स की दर से 2 साल के लिए चकविदी व्याज और साधान व्याज का अंतर निकालना है है 15,000 की तना होगया 15,000 की डिजिट देखलो 90 अगर 960 नौद दसमलोच 6 होता तो फिर हम लोगगans करा ल लें चाहे तो आप लिखलो लेकिन आप लिखलीन सर वित λहां कर दो ऐसा करने से आपको क्या है कि आप मन में कर सकते हो 158 20 158 120 और बार चांवे एक बार में चांवे सीदे सीदे आंसर ठीक के आगे बढ़े और सवाल करते हैं चलो बैपन पेपर रटेते हैं क्या रहा है 200 पर दो वर्सों के लिए 10% मार्शिक व्याच की दर से साधान व्या कि दो गुड़े एक गुड़े एक दो आजाएगा कानी काता सी आंसर और आगे बढ़ते हैं कि चार हजार के मूल्धन पर 20% की वार्षिक दर से 2 साल का सधान व्याच क्या होगा चार दुना आठ या दो दुना चार और चार चुको कितना आजागा सोला हमारा आंसर जहां आप बताओ यह क्यालकुलेशन करने में कितना समयलेगा एक सेकेंड दो सेकेंड इवन दो सवाल पढ़ते हैं क्यालकुलेशन हो जाएगा और आगे बढ़ते हैं कारा रुपे दस जार की दो रासिा होमेंसे प्रतक रासी दो वर्श के लिए निवीस के गई 5 % सब्र Bent Pilipo कि दर पर दूसरा व्यारसिंग चक्वधि व्याच की समान धर पर मतला हमको कह रहा है एक ही रासी को दो साल के लिए और चक्वधि व्याच मेंनुप ए आगर simple interest की बात किया तो यहाँपे similar... compound 跟... अगर मैं amount के अंतर की बात करूंगा, to principal से to principal कट जाएगा, जो amount का अंतर है वही क्या जाएगा, single interest और infections मतलग चाहे आपसे दो साल के चक्रवदीवयाज और साधान व्याज का अंतर पूछ या साल के मिस्रधन और दो साल के सधान व्याज से मिस्टन और दो साल के चक्रविदी व्याज का मिस्टन पूछे, आपका concept क्या रहेगा, सेम रहेगा, क्या करना है, पांच गुड़े, पांच 25, 25 गुड़े करोगे, पांच जहां पर 25 दिखें, वहीं आंसर, 25 डिजिट में देखा, आंसर हमारा क्योंकि हमें, 10% का जहां गुड़ा करेंगे, तो डिजिट में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा, बलबास सभी को क्लियर हो रही है, अगर ऐसा सवाल आपके एक्जाम में आता है, तो आप मुस्किल से 2-3 सेकंड में सवाल जब तक बढ़ोगे, तब तक आंसर निकल के लिए, तो बाकी 20 सवालों के लिए आपको अच्छा का सा टाइम में जागा है, जिसमें आप खुड़ा समय दे के सवाल को हल कर सो, अब देखो इस सवाल में क्या कह रहा है, निश्चित राशी पर 8% की दर से 2 वर्सों के चक्विधी वाज और सदार व्याज के बीच का निकालना है, P into R into R बराबर होता है D, तो हमें P निकालना है, तो D में क्या करना है, R और R का भाग देना है, मतलब 8 बटे, 8% और 8%, अब देखो 8%, 2% बटे 100, तो आपको क्या करना है, कुछ निकरना है, आप उपर सीधे 4 0 लगा दो, भै 2 बार परसेंट आगा तो 4 0, जो भी परसेंटेज है, उससे भाग दिया, 8-8 गया, और यहां पर कितना होगा, 10,000, अब 8 से भाग देते है, 1000 में तो कितना आता है, 1, 2, 5, और 0, यह आपका क्या जगा, answer है, 1 by 8, ऊपर 1, 2, 5 डिजेट में मिल जागा, सीधे, सीधे, और सवाल देखते हैं, बड़ फटा-फट, क जब चार दुनिया, और चार पच्चे 20, पांच आ जाएगा, डिजेट में 5 देख लो, बस कहानी का तम, 0 भी मैच कराने की ज़रत नहीं, जब 5 दो जिखेगा, तो हम 0 देख लेंगे, काउंट कर लेंगे, कितना 0 बनना है, ठीक है, और आगे बढ़ते हैं, कहरा है, किसी र आट, डिजेट में 8 सिर मिलना चाहिए, आंसर सी, टाइम बेस करने की ज़रत ही नहीं है, इवन तो आप मन में भाग देते हो, दो है, पांसे भाग देंगे, चार बार जाएगा, चार में पांसे भाग देंगे, आट बार जाएगा, जीरो तो आटोमेटी बढ़ता जाएग चार जीरो लगा दिया, 15 गुड़े 15 कर दिया, बार बार जो मैं 4 जीरो लगा रहा हूँ, अगर आप नहीं भी लगाओगे और डिजिक मैच कर ओगे, तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं, 15 से भाग दिया, 12 बार जाएगा, 15, 8, 120, 8 बार जाएगा, तो फिर से 8 आठा आपका अंसर आजाएगा देख रहो और आप देख रहे होगे कि हर जो भी सवाल हम लोगों ने लिया है किसी ने किसी एक्जाम में आए चाहिए आपका गुरूबडी में आए चाहिए आपका जे में पीछे वीडियो करके देख सकते हो सारे सवाल की डेट मैंने लिख रखी नहीं और आगे बढ़ता है एक निश्ची तराशी पर साढ़े बारा परसेंट की दर से दो वर्स के चक्रविदी व्याज और सादार व्याज का अंतर पैतालिस रुपए है अच्छे देखो कई बार आपको इस तरीके से अभी तक जो हम लोग को परसेंटेज मिल लेते छो अब जो हम बार-बार चार जीरो बढ़ा रहतें हैं वह चार जीरो बढ़ाने के जुरुत नि क्या हो जाएगा 45 और एक बटे-ाठ, एक बटे-ाठ करोंगे तो दोनो आट उपर चला जाएगा 45 गुट गुटे-ाठ कितना हो जाएगा 360 और गुटे बेमें आठ, छे-ाठ 8 4 अनत में आठा नचे यूनिट की बात करें आठ किसमें आ रहा यह उप्शन में आ रहा बस यह आपका क्या हो जाएगा इवन दो थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव भी है लेकिन हम लोग कितनी जल्दी उत्तर पर पहुंच गया बहुत फास्ट परसेंटेज साड़े बारा है फ प्रिंसिपल निकालना लेकिन अगर किसी सवाल में हमको दर निकालना है तो भाई दो नंबर एक अंतर आपको दे रखा और एक आपको मुल्दन दे रखा तो मैंने क्या बोला हमेशा उपर छोटा रहेगा नीचे बढ़ा रहेगा यह आपको याद रखना है तो आठ सो अगतर तो कितना आ जागा एक पच्चेस अगा और एक बटे पैसISE का वर्ग मुल्द लोगे कितना आ जागा-एक बटे-पा具 और बटे-पाँच क को परसेंटेज में बतल लोगा तो कितना आ जागा-टो को बात Qeitha ऐसा है, easy, तो यह सारे टाइप के हमारे इस तoryके से जितने भी उठंब में सवाल पूछा आते हैं वो cover हो गए, जिसमें आपका 2 साल का component rep,। 스pal stress का अंतर होता है धर होता है जोन होता है और आप देखोगे कि जो हर सवाल है इस तरीके का वो आप मुश्किल से दो सेकेंड, तीन सेकेंड, चार सेकेंड जितनी दिर में आप सवाल पढ़ोगे उतनी दिर में आपका अंसर आजाएगा तो जाने से पहले सभी लोग से बस एकी रिक्वेस्स है कि इस वीडियो को जितना ज्यादा से ज्यादा हो सकेंड, उतना ज्यादा शेयर करें यह जो हमारी निंजा टेकनिक सेरीज है इसको आप लोग जितना प्यार दे सकते हैं उतना प्यार दीजिए और इस निंजा टेकनि लगाओ ना निंजा टेकनीक लगाओ ना और आंसर जल्दी से निकालो बिना किसी समय का नुकसान के हुए तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस वीडियो को शेयर करेंगे शेशन को लाइक करेंगे और इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिए तो आज की इस वीडियो में इतना ही और आगे इसी तरीके की सीरीज में आपके लिए लाता रहूँगा जिसमें जो बहतरीन बहतरीन सवाल है जो आपके एक्जाम में बहुत ज़्यादा पूछाते हैं उन सबकी में छोड़ी से छोड़ी टिकनिक आपको सिखाता रहूँगा झाल